Kanhaji Blogs में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। khatu shyam जी के महादान के कारण ही भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें द्वापर युग में घर घर उनके नाम श्याम के नाम से पूजे जाने का वरदान दिया था। और आज हम देख ही रहे हैं कि babashyam के नाम का डंका भारत और विदेश में हर जगह बज रहा है। भारत के राजस्थान राज्य के सीकर से पैंसठ किलोमीटर की दूरी पर खाटू के छोटे से गांव में khatu shyam mandir एक प्रतिष्ठित हिंदू मंदिर है। इस मंदिर के निर्माण की कथा और babashyam के जन्म और जीवन की गाथा अत्यंत फलदायी होती है। अगर आप भी khatu shyam जी की जीवन कथा को जानने के लिए उत्साहित हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, जिसमें आप khatu shyam जी से जुड़ी ऐसी बातें जान पाएंगे जो शायद आप तक अभी तक नहीं सुना होगा। ध्यान दीजिएगा, जो भी पहली बार babashyam की कथा को सुनकर कुछ मांगता है, बाबा उसकी मनोकामना ज़रूर पूरी करते हैं। khatu shyam जी का मंदिर महाभारत काल में बना था। इस मंदिर का इतिहास और बाबा के जन्म की कहानी भी महाभारत की लड़ाई से जुड़ी है। इसीलिए khatu shyam जी के जीवन कथा की शुरुआत महाभारत से शुरू होती है। खाटू के shyam mandir में महाभारत के भीम के पौत्र और घटोत्कच और नागकन्या मोरवी के पुत्र वीर बर्बरीक की पूजा श्याम के रूप में की जाती है। बचपन से ही उनमें वीर योद्धा बनने का के सभी गुण थे। उन्होंने भगवान की तपस्या की और देवी ने प्रसन्न होकर उन्हें तीन बाण दिए। ये तीनों बाण उन्हें तीनों लोकों में विजय बनाने के लिए काफ़ी थे। एक बार जब उन्हें पता चला कि कौरवों और पांडवों के बीच युद्ध होने वाली है तो उन्होंने भी युद्ध में शामिल होने की इच्छा जताई। इसके लिए जब वे अपनी माता मोरवी के पास आशीर्वाद लेने पहुँचे तो उन्होंने अपनी माता को रास्ते में किसी के भी कुछ भी मांगने पर दान देने का और हारे हुए पक्ष की ओर से युद्ध लड़ने का वचन दिया। जब श्री कृष्ण को इस वचन का पता चला तब वे उनके पास पहुंच गए और उनका मजाक उड़ाने लगे और तीन बाण से युद्ध लड़ने की बात का उपहास करने लगे। तब वीर बर्बरीक ने कहा कि उनका एक बाण ही शत्रु सेना को मारने के लिए काफ़ी है। ऐसे में अगर उन्होंने तीन बाणों का इस्तेमाल किया तो ब्रह्मांड का विनाश हो जाएगा। यह सुनकर ब्राह्मण वेशधारी श्री कृष्ण ने बर्बरीक को चुनौती दी कि सामने वाले पीपल के वृक्ष के सभी पत्तों को एक ही बाण से छेद कर दिखाओ। बर्बरीक ने चुनौती स्वीकार कर ली उनकी परीक्षा लेने के लिए श्री कृष्ण ने एक पत्ती अपने पैरों के नीचे दबा ली। बर्बरीक ने एक बाण से सभी पत्तियों पर निशान कर दिए और उनका बाण प्रभु के पैरों के पास चक्कर लगाने लगा। तब बर्बरीक ने श्री कृष्ण को कहा कि एक पत्ता आपके पैर के पास नीचे दबा हुआ है, अपने पैरों को हटा लीजिए, वरना आपके पैरों पर चोट लग जाएगी। प्रभु आश्चर्यचकित होकर यह देखने लगे। तब उन्होंने उनसे पूछा कि वे युद्ध में किसकी तरफ से शामिल होंगे। बर्बरीक ने जवाब दिया कि मैंने अपने माता को वचन दिया है कि मैं जो भी पक्ष हार रहा होगा उनकी तरफ से ही लड़ूंगा। इसलिए श्याम बाबा को hare ka Sahara कहते हैं। श्री कृष्ण को ज्ञात था कि युद्ध में हार तो कौरव की होनी है, ऐसे में अगर बर्बरीक ने उनका साथ दिया और युद्ध लड़ा तो गलत परिणाम सामने आ सकते हैं। उन्होंने बर्बरीक को रोकने के लिए उनसे दान की मांग व्यक्त की। और दान भी कोई ऐसा वैसा दान नहीं, दान में उन्होंने बर्बरीक का सिर मांगा। बर्बरीक ने धर्म की जीत के लिए अपने शीश का दान भी देने को राज़ी हो गए। उन्होंने श्री कृष्ण के इस कथन को स्वीकार तो किया, पर उन्होंने अपनी आखिरी इच्छा व्यक्त की कि उन्हें महाभारत का युद्ध अंत तक अपनी आँखों से देखना है। ऐसा कहते ही वे उन्होंने श्री कृष्ण के चरणों में अपना सिर काट कर रख दिया। श्री कृष्ण ने उनकी इच्छा स्वीकार करते हुए बर्बरीक के कटे हुए सिर पर अमृत का छिड़काव किया और युद्ध वाली जगह पर एक पहाड़ी के ऊपर रख दिया, जहां से बर्बरीक ने अपने आँखों से अंत तक महाभारत का युद्ध देखा। युद्ध के जीत के बाद जब पांडव लड़ने लगे कि युद्ध में जीत का श्रेय किसको जाता है, तब युद्ध के न्यायाधीश बनकर युद्ध के जीत का श्रेय वीर बर्बरीक ने श्री कृष्ण को दिया। वे बोले, युद्ध में तो मैंने केवल श्री कृष्ण को देखा और उनके सुदर्शन चक्र को ही देखा। जो मार रहे थे वे भी श्री कृष्ण और जो मर रहे थे वे भी श्री कृष्ण। श्री कृष्ण इस उत्तर और बर्बरीक के इस महाबलिदान से बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने कलयुग में श्याम के नाम से पूजे जाने का अनमोल वरदान बर्बरीक को दे दिया। तभी से वे श्याम कहलाने लगे। महाभारत युद्ध के बाद बर्बरीक का कटा हुआ सर खाटू गांव में दफनाया गया था, इसीलिए उन्हें खाटू में khatu shyam baba के नाम से पुकारा जाता है।
एक बार एक गांव में एक गाय अपने स्तनों से इस जगह पर दूध बहा रही थी। जब लोगों ने देखा तो आश्चर्य किया और एक ब्राह्मण को वो सिर सौंपकर उसकी पूजा करने को कहा। बहुत काल बीत गए। तब यहाँ पर यहाँ के जो राजा थे, राजा रूप सिंह को एक स्वप्न आया। वे खाटू नगर के राजा थे। उन्होंने स्वप्न में मंदिर के निर्माण का स्वप्न देखा। कार्तिक महीने की एकादशी को बर्बरीक का शीश मंदिर में सुशोभित किया गया, जिसे बाबा खाटू श्याम जी के नाम से जाने जाना लगा। राजा रूप सिंह ने सन हज़ार सत्ताईस में मंदिर का निर्माण करवाया था, जबकि सन 1720 में एक मशहूर दीवान अभय सिंह ने इसका पुनर्निर्माण करवाया। सन 1100 ईस्वी के आसपास रूप सिंह चौहान की पत्नी नर्मदा कंवर को एक कुंड का स्वप्न आया था, जिसमें उन्हें ज़मीन के अंदर गड़ी एक मूर्ति दिखाई दी थी, जिसके बाद इस स्थान की खुदाई की गई और उस स्थान की खुदाई करने पर खाटू श्याम जी के सिर को निकाला गया था। इसी खुदाई से एक कुंड का निर्माण हुआ था, जिसे khatu shyam kund के नाम से जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस कुंड में नहाने से मनुष्य के सभी रोग ठीक हो जाते हैं, उनके सारे पाप नष्ट हो जाते हैं और व्यक्ति स्वस्थ हो जाता है। इसीलिए प्रत्येक वर्ष लाखों श्रद्धालु इस पवित्र कुंड में स्नान करने के लिए आते हैं। खास तौर पर फाल्गुन मेले के दर्शन के दौरान यहाँ डुबकी लगाने का बहुत मान्यता है। आशा करती हूँ आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो। मेरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मेरे यूट्यूब चैनल कान्हा जी को अवश्य ही सब्सक्राइब करिएगा। आगे वीडियोस में हम जानेंगे बाबा के बारे में और भी बहुत कुछ। मोरवी के पुत्र बर्बरीक की जय, khatu shyam की जय, हारे के सहारे की जय।